गाउं गाउं जाकर बाटी गई मच्छरदानी जी हाँ आपको बता दे कि हमारे छेत्री विधायक हरी राम चेरो और स्वास्त विभाग के डॉक्टर गौरव के माध्यम से ग्राम कटॉली और कटोंधी में तीन तीन सो मच्छरदानी बाटी गई मच्छरदानी डॉक्टर गौरव और छेत्री विधायक हरी राम चेरो ने हमारे स्टार सेवें टीवी नियूज के समभादाता सुदर्शन कुमार मौर्या से बात की और बताया कि यह मच्छरदानी केवल मच्छरदानी नहीं है बहुत ही विशेश तरह की मच्छरदानी है यह एक मेडिकेट मच्छरदानी है कई बीमारी से बचाएगी स्टार सेवें टीवी नियूज की कवरेज सुदर्शन मौर्या की रिपोर्ट अग्यारीया से ख्विडित ज्यादा होते हैं इसे मच्छर जो होते हैं यह काफी लोगों में यहां पाये जाते हैं इनके रोख्थाम के लिए यह तरप्रदे सक्कार करा मच्छदानी बेकर इलोजन जन्तुत्रीजी के मार्जम से लिए जा रहा है देखे आज पटोली गराम पंचायत में मच्छदानी का बित्रान कारकरम रखा गया था अशे में यहां के प्रदान जी और इस गाओं के जन्पृतिनी जी मुझे स्वह मामंत्रित किये थे कि विदायक जी आप आएंगे तो अती सुन्दर लएगा मेरा तबियत खराब होने के बावजूद भी मैं इस गाओं में आज यहां पे उपक्षित हुआ हूँ आज इस गाओं में समुदाइक श्वास्त गेदर दुद्धी के माध्यम से मलेरिया अधिकारी के द्वारा डाक्तर गौरों के नित्वित में तीन सो मच्छरदानी का बित्रण किया जा रहा है यह मच्छरदानी पूरी तरह मेडिकेटिट है दवासे लैस है और यह मच्छरदानी कोई सधारन मच्छरदानी नहीं है जैसा कि मुझे बताया गया है कि यह तमिल नादू से बन करके आया हुआ है और यह मलेरिया डेंगु जैसे बिमारी के लिए बहुत रोख ठाम में काम करेगा इसके बारे में डाक्टर गौरों जी जो है बहुत ही विस्तार से यहां के ग्रामिनों को भाईयों बहनों को बता दिये हैं और मेरी सरकार बहुत ही परमुक्ता से मेरी सरकार बहुत ही परमुक्ता से मच्छरदानी से लेकर के स्वास्त विभाग का जो भी काम है सरकार की जो जनाय आ रही है सावसफाई से लेकर के सवक्षभियान से लेकर के और डेंगू मलेरिया जैसे बड़ा बिमारी पर जुद्धी समुदाइक स्वास्त केंद्र के जो डाक्टर है गिर्धारी लाल जी और उनके संयोगी इस गाओं में एक डाक्टर बहुत ही अच्छे डाक्टर आये हैं जो इतिहास पहली बार अएंबी बियास डाक्टर साहालम जी कटोहली के प्रात्मिक स्वास्त केंद्र में यहां रह करके दवाई इलाज करते हैं यह बहुत बड़ी उपलब्दी है इस गाओं के लोग के इतिक्त के लुए जबसे सरकार बनी है निरन्तर जो है बिजली पानी शड़क सीचाई पर काम कर रही है यहां पर म हन्नी सटानमंत्री जी शवयम किये हैं जन्पत के लिए हर घर को पानी देने का काम किये हैं सभाक योजना के अंतरगत आप सबको पता है कि घर-घर बिजली मिला हुआ है यहाँ पे जो हमारे माताएं बहने जंगल से लकड़ी लाकर के खाना बनाती थी अब उसमें भी बहुत कमी आई है लगभग लगभग बहुत महिलाओं को लगभग हर घर को जो है गैस दे करके गैस शिलेंडर दे करके और महिलाओं को जो है उस आग के धुए से बचाये गया है